हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं चंबल प्रभा। मैं हूँ आपके साथ अंशु शर्मा और रुक करते हैं कुछ खास खबरों प्रदेश के पाँच जिलों की पुलिस को चकमा देकर भागे पशु तस्कर पुलिस के हत्थे चढ़ गई। धौलपुर पुलिस ने गुरुवार रात दो तस्करों को पकड़कर बारह ऊंटों को मुक्त करवाया है। ऊंटों की भीलवाड़ा से बिहार तस्करी की जा रही थी। मनिया थाना प्रभारी सुमन कुमार ने बताया, नाकाबंदी के दौरान दो तस्करों सुखन पुत्र अल्लाह मेहर, सलमान पुत्र यूसुफ को गिरफ्तार किया गया। दोनों उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। तस्कर ऊंटों को लेकर भीलवाड़ा, अजमेर, दौसा, करौली होते हुए धौलपुर के रास्ते से निकल रहे थे। रास्ते में ही पुलिस की पकड़ में आ गए। तस्करी के लिए बिहार जा रहे थे। बरेठा चौकी प्रभारी अजय सिंह ने बताया, ऊंटों की तस्करों तस्करी की सूचना पर नाकाबंदी की गई। इस दौरान एक ट्रक को रुकवाया गया। तलाशी में बारह ऊंट भरे मिले। ट्रक चालक उसके साथी के खिलाफ पशु क्रूरता अधिनियम में मामला दर्ज कर गिरफ्तार किया गया। ट्रक को थाने लाकर ऊंटों को मुक्त करवाया गया। बसेड़ी की ग्राम पंचायत जारगा में प्रशासन गाँव के संग अभियान का आयोजन किया गया। अभियान में विभिन्न योजनाओं में लोगों को लाभान्वित किया गया। ग्राम पंचायत में 204 पट्टा एवं कृषि उपकरण उपलब्ध कराए गए। साथ ही पूर्व में डकैत रूप में रहे मुकेश ठाकुर की माताजी को पट्टा जारी कर पुनर्वास किया गया। सभी लोग पट्टा प्राप्त कर प्रसन्न थे। साथ ही नामांतरण एवं दाखिल खारिज के कार्य किए गए एवं पचास लोगों को वरिष्ठ नागरिक के माध्यम से राजस्थान परिवहन के पास तैयार किए गए। बसई नवाब क्षेत्र में जल संसाधन विभाग के अधिकारियों की अनदेखी के चलते नहर व माइनर बाँध का पानी नहीं आने के कारण सूखी पड़ी हुई है। नहर में बाँध से पानी छोड़े हुए करीब दस दिन बीत चुके हैं, लेकिन भगोरा हेड से निकली बसई नवाब नहर के अलावा जरोली से निकली पिपहेरा माइनर में बाँध का पानी नहीं पहुँचने के कारण फसल सिंचाई के लिए किसान मायूस बने हुए हैं। शुक्रवार को माइनर पर पहुँचे क्षेत्र के दर्जनों किसान परिवार के महिला और पुरुषों ने माइनर में बाँध का पानी नहीं आने के कारण जल संसाधन विभाग के अधिकारियों के प्रति आक्रोश जताया। पीड़ित किसानों ने बताया, रबी की फसल खेतों में, माफ कीजिएगा, रबी की फसल खेतों में उगकर तैयार है, जिसके लिए इन दिनों पहले पानी की सख्त आवश्यकता है। पानी के अभाव में खेतों में खड़ी फसल दम तोड़ने के कगार पर है। किसानों ने बताया, उनकी सैकड़ों बीघा गेहूँ व सरसों की फसल सिंचाई के लिए नहर के पानी पर आधारित है। कुछ समय पूर्व क्षेत्रीय विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा की ओर से पिपहेरा के किसानों के लिए फसल सिंचाई के लिए जारोली नहर से लिंक माइनर खुदवाते हुए उसको पक्का कराया गया था, लेकिन जल संसाधन विभाग के अधिकारियों की अनदेखी के चलते किसानों को समय पर नहर का पानी नहीं मिल पा रहा, जिसके चलते क्षेत्र के अनेकों किसान खेतों में खड़ी रबी की फसल की सिंचाई के लिए काफी चिंतित बने हुए हैं। सैपऊ से रजनीकांत शर्मा की खास रिपोर्ट।
मेरा नाम माया है, गाँव पे पैरो है। हमारी खेती सूख रही है, हमारे आदमी मालिक घर पे नहीं है और खेती सूख रही है। पानी को आते हैं, हम यहाँ से लौट जाते हैं। एक बार बंडा आया है, फिर आया नहीं है और पानी को हम बहुत परेशान हो रहे हैं।
मेरा नाम दीनदयाल है, पिपेरे का रहने वाला हूँ मैं। और पहली बार पानी आया है नहर में, बंडा में, फिर पानी नहीं आया है, पूरी फसल सूख रही है। और मुख्यमंत्री कोशिश कर ली है बार बार जा कर के, पर पानी नहीं आ रहा है। अधिकारी आते हैं चले जाते हैं और पानी की सुनवाई भी नहीं हो रही है।
नाम जगजीत था, पिपेरे का रहने वाला हूँ और नहर सा एक बंजारोली में नहर में बंडा छूटा है और एक दिन आकर के फिर पानी आया नहीं है और फसल सूख रही है, गेहूँ सरसों सब सूख रहे हैं और जनता बहुत परेशान है और फावड़े ले लेके आते हैं और यहाँ से डिगर जाते हैं और कुछ शिकायत कर रहे हैं हम और कुछ सुनाई नहीं हो रही है।
कोलारी थाना क्षेत्र के बदरिया राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में साथी शिक्षिका से छेड़छाड़ के आरोपी व्याख्याता को निलंबित किया गया है। शुक्रवार को शिक्षा विभाग की ओर से कार्रवाई करते हुए निदेशक माध्यमिक शिक्षा बीकानेर द्वारा आरोपी जीव विज्ञान विषय के व्याख्याता महेश चंद मीणा को निलंबित करने के आदेश जारी किए गए हैं। गौरतलब है, बद्रिका विद्यालय में बीते 11 नवंबर को विद्यालय की एक शिक्षिका के साथ व्याख्याता महेश चंद मीणा की ओर से अश्लीलता की गई। विद्यालय परिसर में ड्यूटी के दौरान की गई छेड़छाड़ के बाद उसने शिक्षिका का बुरी नीयत से पीछा किया। पीड़ित शिक्षिका की ओर से आरोपी के खिलाफ कोलारी पुलिस थाने पर मामला दर्ज कराया गया था। मामले में अनुसंधान के बाद थानाधिकारी नरेश पोसवाल की ओर से कार्रवाई करते हुए आरोपी शिक्षक महेश मीणा को दो दिन पूर्व 24 नवंबर को गिरफ्तार करते हुए उसे न्यायालय के आदेश पर जेल भेज दिया गया। तभी शिक्षा विभाग बीकानेर के निदेशक कानाराम की ओर से मामले में संज्ञान लेते हुए आरोपी शिक्षक को तत्काल प्रभाव से निलंबित करने के आदेश जारी किए गए। सैपऊ से रजनीकांत शर्मा की रिपोर्ट। बसई नवाब उप तहसील की ग्राम पंचायत निधेरा कला में आयोजित प्रशासन गांव के संग अभियान में हुए कार्य काफी संतोषजनक रहे हैं। सरकार की ओर से चलाए जा रहे अभियान के दौरान सरकार की योजनाएं व पूरा प्रशासन शिविर के जरिए सीधे गांव-गांव पहुंच रहे हैं। आमजन इन शिविरों का भरपूर लाभ उठा रहे हैं। आयोजित शिविर के दौरान लोगों का अधिकारियों की ओर से हाथों हाथ काम निपटाए गए। इस दौरान नामांतरण 325, राजस्व अभिलेख शुद्धि तीन सौ सत्तानवे, बंटवारा सहमति के 31, सीमा ज्ञान तरमीम बंटवारा की 34, नकल जारी 155, जाति व मूल निवास 38 लोगों के काम हुए हैं। निधेरा कला में शिविर के दौरान हुए कार्य तहसील क्षेत्र में काफी संतोषजनक रहने पर तहसीलदार सोहनलाल शर्मा की ओर से कर्मचारियों की टीम की सराहना की गई। इस दौरान उपखंड अधिकारी ललित मीणा ने कहा, लोग सरकार द्वारा गांव-गांव लगाए जा रहे प्रशासन गांवों के संग शिविर का जागरूक होकर अधिक से अधिक लाभ उठाएं। इस दौरान नायब तहसीलदार राकेश गिरी, गिरदावर देवेंद्र तिवारी, कानून गो राम अवतार सिंह, पटवारी राकेश, राघवेंद्र आदि कर्मचारी मौजूद रहे। सैपऊ से रजनीकांत शर्मा की रिपोर्ट।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद इकाई बाड़ी द्वारा राजकीय कन्या महाविद्यालय बाड़ी की कार्यकारिणी का किया गठन, जिसमें जिला छात्रा प्रमुख काजल परमार ने बताया, संगठन की रीति नीति को अवगत कराते हुए संगठन के विस्तार के लिए चर्चा की गई। परिषद के किए गए कार्यों के बारे में बताया। अंत में कार्यकारिणी की घोषणा की गई, जिसमें इकाई अध्यक्ष गीता गौड़, उपाध्यक्ष साधना गौड़, सोनिया इकाई सचिव सुरभि परमार, सह सचिव सोनाली, कॉलेज महासचिव क्षमा शर्मा, अक्षमा शर्मा, कला मंच संयोजक काजल महावर, खेल संयोजक खुशबू, कॉलेज छात्रा प्रमुख नाजरीन बानो, कॉलेज सह प्रमुख तनिषा गोयल, एनएसएस संयोजक स्नेहा गोयल, एनएसएस सह संयोजक प्रियंका प्रजापति, स्काउट संयोजक मिथिलेश कुशवाहा, स्काउट सह संयोजक सोनम कुमारी, कॉलेज की कई छात्राएँ उपस्थित थी, आदि कार्यकर्ता मौजूद थे। धौलपुर में राजस्थान सरकार के आदेशानुसार जारी प्रशासन गाँव के संग अभियान के तहत आज जारगा में प्रशासन गांवों के संग अभियान जारगा में एसडीएम सुभाष यादव, तहसीलदार हरिओम गर्ग, सहायक कृषि अधिकारी विमल खींची, कृषि सुपरवाइजर मान सिंह गुर्जर, मुख्यालय जारगा कृषि सुपरवाइजर हवेंद्र हरवेंद्र चौधरी, मुख्यालय मामोधन द्वारा कृषक मुरारी सिंह पुत्र अजब सिंह, भीकम सिंह पुत्र राम स्वरूप को पादप संरक्षण यंत्र 50 प्रतिशत अनुदान पर दिया गया। राजाखेड़ा के अंदर एक मोहल्ला ऐसा भी है जहां पर बस्ती को बसे हुए 25 साल से ज़्यादा का समय व्यतीत हो चुका है। दोनों तरफ मकानात बनकर लोग बाग रह रहे हैं, जिस गली के अंदर करीबन 23 से 24 परिवार रह रहे हैं, उनके मकान बने हुए हैं। नगरपालिका द्वारा आरसीसी सड़क भी बनी हुई है, लेकिन गत 25 साल से ज़्यादा समय से आज तक उस गली के अंदर जलदाय विभाग की लाइन नीचे नहीं डाली गई, जिससे कि लोग बाघों को पानी पीने के लिए सहूलियत मिल सके। आश्चर्य इस बात का है, जिस वार्ड कॉलोनी से, माफ़ कीजिएगा, जिससे लोगों बागों को पानी पीने के लिए सहूलियत मिल सके। आश्चर्य इस बात का है कि जिस वार्ड कॉलोनी से करीबन पाँच से छः बार नगर पालिका के पार्षद बनकर चुने हुए प्रतिनिधि नगर पालिका तक पहुँच जाते हैं, लेकिन किसी ने भी आज तक ये नहीं सोचा कि मुन्ना कॉलोनी वार्ड नंबर सात के अंदर अधिकांश लोग बाग राठौड़ तेली जाति के एवं अन्य दलित जाति के लोग जिसमें निवास करते हैं, उनकी मजबूरियाँ देखने वाला ही कोई नहीं। जहाँ लोग पानी के लिए तरसते हैं। राजाखेड़ा से बुद्ध सिंह उदैनिया की रिपोर्ट। राजाखेड़ा न्यायालय परिसर के अंदर संविधान दिवस के शुभ अवसर पर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट अनु यादव ने अधिवक्ता एवं पुलिस गार्ड को शपथ दिलाई। साथ ही वरिष्ठ लिपिक विशाल के द्वारा संविधान द्वारा बताए गए कर्तव्यों का वाचन किया गया एवं वरिष्ठ अधिवक्ता विजय श्रीवास्तव, वरिष्ठ अधिवक्ता अमित उपाध्याय ने संविधान के बारे में अंग्रेजी शासन से लेकर देश की स्वतंत्रता तक सभी जानकारियाँ अपने संबोधन द्वारा सभी को बताई। उस समय न्यायालय परिसर में सभी अधिवक्तागण एवं न्यायालय परिसर के अंदर सभी आगंतुक वादी प्रतिवादी गण संविधान के शपथ ग्रहण समारोह में सभी उपस्थित हुए, जिनकी संख्या करीबन 100 व्यक्तियों से ऊपर।
दो पक्षों में लाठी भाटा जंग, महिला सहित दो हुए घायल। उपखंड के अंतर्गत आज गुलारी ग्राम पंचायत के अंतर्गत नया गांव में आज पेड़ के काटने को लेकर दो पक्षों के बीच लाठी भाटा जंग हो गई, जिसमें एक महिला सहित दो लोगों को चोटें आई हैं, जिनको उपचार के लिए सर मथुरा अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं ग्रामीण उदय सिंह द्वारा सर मथुरा थाने में मुकदमा दर्ज कराया गया है। सर मथुरा थाना पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। सर मथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट।
हमने संतोष करो
हम्म
संतोष करो तो फिर दोबारा हम तो खेत पे गए
हम्म
हल चलाने।
हम्म
तो फिर दोबारा हम लाठी देंगे कुल्हाड़ी देंगे खूब काटे पीटे और
हम्म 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 ठीक।
हाँ।
झगड़े के बीच फायरिंग मामले में सरपंच ने नामजद लोगों के खिलाफ कराया मामला दर्ज। शुक्रवार को मालोनी पंवार ग्राम पंचायत सरपंच राधे श्याम परमार की ओर से पुलिस थाने पर मामला दर्ज कराया गया है। गुरुवार शाम के समय सरपंच तथा दूसरे पक्ष के बीच हुए झगड़े में की गई मारपीट व फायरिंग को लेकर कोलारी थाने पर मुकदमा दर्ज कराया गया है, जिसमें बताया गया है कि हजारी लाल तथा उसके चार बेटे जगमोहन, निरंजन, भागीरथ व ब्रह्मा सहित दो अन्य लोगों ने हथियारों से लैस होकर उसके घर के बाहर पहुंच गए, जहां उन्होंने सभी ने अलग करीब 10 राउंड फायर किए हैं, जिससे उसके चचेरे भाई राजू की पत्नी मधु को गोली के छर्रे लगे हैं। वहीं हथियार का बट लगने से सरपंच राधे श्याम के भी चोट आना बताया गया है। पुलिस की ओर से मामला दर्ज करते हुए घायलों का मेडिकल कराया गया है तथा अनुसंधान किया जा रहा है। वहीं शुक्रवार को एफएसएल की टीम सहित पुलिस ने घटना स्थल पर पहुंचकर मारपीट व फायरिंग की घटना का बारीकी से साक्ष्य जुटाते हुए जांच की है। सैंपऊ से रजनीकांत शर्मा की रिपोर्ट। धौलपुर जिले के हेतमपुर स्टेशन पर दुर्ग उधमपुर एक्सप्रेस की स्लीपर कोच एसी बोगियों में लगी आग। दोनों बोगियां जलकर हुई खाक। आग बुझाने के लिए कई जगह की दमकल पहुंची मौके पर। ट्रेन में सवार यात्रियों में अफरा तफरी। स्वतंत्रता सेनानियों के सम्मान में स्वच्छता संकल्प कार्यक्रम का हुआ आयोजन। बाड़ी शहर गांधी पार्क में संविधान दिवस पर स्वतंत्रता सेनानियों को याद कर स्वच्छता संकल्प का कार्यक्रम आयोजित किया गया है, जिसमें नगर पालिका मंडल बाड़ी के गांधी पार्क में सामूहिक लीटर पैकिंग कर गांधी पार्क को स्वच्छ व सुंदर बनाने का संकल्प लिया। इस प्रोग्राम में पालिका के सफाई निरीक्षक सीताराम शर्मा, कल्याण सिंह यादव, तपेश बिधुड़ी, नगर पालिका मंडल बाड़ी के अन्य सफाई जमादार, कर्मचारियों, रहवासियों एवं बेसिक्स टीम के सिटी इंचार्ज हरि राजपूत की विशेष उपस्थिति रही। इस मौके पर स्वतंत्रता सेनानियों को याद कर स्वच्छता संकल्प लिया गया कि हम आज के बाद सड़कों पर या सार्वजनिक स्थानों एवं खुले स्थानों में कचरा नहीं फेंकेंगे। कचरा फेंकते हुए कचरा गाड़ी का उपयोग करेंगे एवं ऐतिहासिक इमारतों को साफ व सुंदर बनाने में सहयोग करेंगे।
पुलिस अधीक्षक केसर सिंह शेखावत द्वारा अवैध शराब रखने, बेचने, निर्माण करने वालों के विरुद्ध धरपकड़ अभियान चलाया जा रहा है। अभियान को लेकर देवेंद्र कुमार शर्मा उप निरीक्षक थाना अधिकारी थाना कंचनपुर के नेतृत्व में मुखबिर की सूचना पर कार्रवाई करते हुए मुलजिम रामवीर पुत्र हीरालाल उम्र सैंतीस साल, जाति जाटव निवासी कुरैंदा थाना कंचनपुर को कुरैंदा मोड़ के पास से गिरफ्तार किया। मुलजिम रामवीर के कब्जे से एक प्लास्टिक की जरी कैन जिसमें करीब 32 लीटर अवैध हरकंड शराब बरामद कर सफलता हासिल की। बाड़ी से सतीश शर्मा की रिपोर्ट।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।